Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, यह एक छोटा सा विज्ञापन है जिसमें मध्य प्रदेश पुलिस द्वारा, और इसमें आप देखें जो कार्यालय है पुलिस महानिरीक्षक ATS मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा मध्य प्रदेश की साइबर एनालिसिस यूनिट हेतु संविदा आधार पर कॉन्ट्रैक्ट बेस में निम्नलिखित पदों के लिए यह विज्ञापन जारी किया गया है। दोस्तों, इसमें यदि हम पद नाम की बात करें तो system analyst data, software developer, cyber security engineer, assistant programmer software developer और असिस्टेंट प्रोग्रामर मोबाइल सिक्योरिटी की पोस्ट हैं और इन चारों पदों की केवल एक एक पोस्ट है। आप यहाँ पे देख लें, मेंशन है पदों की संख्या में। दोस्तों, इसका जो और आगे आपको प्रोसेस करना होगा, इसमें अभ्यर्थियों का एमपी ई सर्विसेज पोर्टल पर मूल पंजीकरण आवश्यक है। ये जो यहाँ पे आपको साइट दिख रही है, यहाँ से आपको पंजीकरण करना होगा और यहीं से आपको फॉर्म सबमिट करना होगा। भर्ती की सेवा शर्तें मध्य प्रदेश शासन के संविदा नियम के अनुरूप मान्य होंगी। विस्तृत विज्ञापन, पात्रता की शर्तें, ऑनलाइन आवेदन की तिथि, विज्ञापित पदों के लिए न्यूनतम शैक्षणिक तकनीकी अर्हताएँ, प्रक्रिया आदि अन्य विवरण वेबसाइट आदि अन्य विवरण वेबसाइट पे आपको जो M P police dot G O V dot in पे एवं services dot M P dot G O V dot in slash e service slash पर उपलब्ध हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको जब पंजीकरण करेंगे उसके बाद पूरा ओपन होके सामने आएगा, जहां पे आप सारी चीज़ें देख पाएंगे। साक्षात्कार हेतु चयनित उम्मीदवारों की सूची एवं तत्पश्चात साक्षात्कार की तिथि इन्हीं वेबसाइट पे उपलब्ध कराई जाएंगी। आवेदन प्रारंभ की तिथि 5 जनवरी 2023 है और आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 19 जनवरी 2023 है। तो दोस्तों, यह छोटा सा विज्ञापन जो मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश किया हूँ, आप इसके लिए विस्तृत विज्ञापन में जो यहाँ पे services dot M P dot G O V dot in slash e services slash के माध्यम से आप अपना आवेदन सबमिट कर पाएंगे और जो आवश्यक जानकारी इसमें जैसे शैक्षणिक योग्यता, एज, ये सारी चीज़ें आप जब उसमें लॉगिन करेंगे, अपना रजिस्ट्रेशन आईडी बनाएंगे, उसके बाद आपको वहाँ पे प्राप्त हो जाएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।